ABPS NEWS.
नमस्कार, ABPS NEWS में आपका स्वागत है और हमारी खास पेशकश जो शिक्षा को लेकर है, शिक्षा के मामले में अगर हम बात करें तो शिक्षा तो अच्छी होनी चाहिए, दुनिया कहती है, लेकिन शिक्षा का स्तर क्या हो और शिक्षा हासिल करने के बाद आदमी मंजिल कैसे प्राप्त करे, क्योंकि कई बार शिक्षा हासिल करने के बाद आदमी दिशा भटक जाता है या सही दिशा उसको नहीं मिल पाती तो उसे मिली हुई शिक्षा बेकार हो जाती है। ऐसे में एक ऐसे गुरु की तलाश भी आदमी को रहती है जो उसे वो रास्ता दिखाए ताकि वो मंजिल पा सके। आज इसी को लेकर हम चर्चा करेंगे मिस्टर राजकुमार गुप्ता जी से, जो यहाँ पर मुरादाबाद में कैरियर लांचर के नाम से एक इंस्टीट्यूट चलाकर बच्चों को रास्ता दिखाते हैं कि जिस रास्ते पे चलने के बाद बच्चे कामयाब हो सकें। तो आइए बात करते हैं मिस्टर राजकुमार गुप्ता जी से। गुप्ता जी, आपका स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
Thank you very much.
जी गुप्ता जी, कुछ अपने बारे में बताइए, आप कहाँ से बिलोंग करते हैं और आज इस मुकाम पे पहुँचे हैं, तो ये सफ़र आपका कैसा रहा, इसमें क्या रुकावटें आईं और आपको सफलता कैसे मिली?
मैं अगर अपने बारे में कहूँ तो मैं एक एवरेज स्टूडेंट था बचपन से ही, एंड मैं एमपी का रहने वाला हूँ। वहीं से मैंने एक सरकारी स्कूल से अपना ट्वेल्थ पास किया। टेंथ में मेरे 52% मार्क्स थे, ट्वेल्थ में मेरे 52% मार्क्स थे और ग्रेजुएशन मेरा 55% था। तो जब मैं इस एवरेज परसेंटेज के साथ बाहर मार्केट में गया तो मेरी स्थिति भी एक नॉर्मल स्टूडेंट जैसी थी, कोई जॉब नहीं, कोई ऑप्शन नहीं, कोई अपॉर्चुनिटी नहीं। फिर मुझे कैट के बारे में जानकारी मिली, मैंने कैट के बारे में इंफॉर्मेशन ली और फिर मैंने 2008 में पहली बार कैट का एग्ज़ाम दिया। जब मैंने पहली बार कैट का एग्ज़ाम दिया तो मेरा स्कोर था 99.47 परसेंटाइल। इसके बाद मैं तब से हर बार रेगुलर कैट का एग्ज़ाम दे रहा हूँ और शायद इसलिए नहीं दे रहा हूँ कि मुझे किसी कॉलेज में एडमिशन लेना है या मुझे किसी से कंपटीशन करना है, बट कंपटीशन एग्ज़ाम हर बार अपडेट होता है, हर बार चेंज होता है, हर बार का एग्ज़ाम पिछली बार से अलग होता है और अगर मैं खुद ही उस एग्ज़ाम के लिए तैयार नहीं हूँ तो मैं दूसरे बच्चों को उसके लिए प्रिपेयर नहीं कर सकता।
हम्म।
इसलिए मैं हर साल देता हूँ और पिछले तीन साल से मैं हर बार हंड्रेड परसेंटाइल स्कोर कर रहा हूँ मैथ सेक्शन में। और साथ ही ये भी देखना ज़रूरी है कि बच्चों को ऐसा लगता है, ऐसा भ्रम होता है कि अगर उनका अकेडमिक्स बहुत अच्छा नहीं है तो वो कैट में अच्छा नहीं कर सकते या उनके लिए कोई ऑप्शंस नहीं है। एमबीए कॉलेज में बात करें हम या आपके गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स की बात करें या आपके प्राइवेट एग्ज़ाम्स की बात करें तो एक एकेडमिक क्राइटेरिया होता है, बट वो 50 परसेंट से 60 परसेंट तक ही होता है। दूसरा, कॉलेज के एडमिशन में एकेडमिक्स का वेटेज होता है, लेकिन वो सिर्फ वेटेज है, वो नेसेसरी क्राइटेरिया नहीं है। तो अगर किसी का एकेडमिक्स कम है तो वो अपना कैट का स्कोर अच्छा कर ले, वो जीडी और इंटरव्यू का स्कोर अच्छा कर ले। जैसे हम एसएससी का एग्ज़ाम देते हैं और अगर उसमें प्री में हमारा बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन हम किसी तरीके से बाउंड्री क्रॉस करने में आ, कामयाब हो गए हैं या हम प्री में सक्सेसफुल हो जाते हैं, तो हम इंटरव्यू में, मेंस में और टीयर थ्री वाले एग्जाम्स में ज़्यादा अच्छा स्कोर करके सेलेक्ट हो सकते हैं। ऐसे ही एमबीए में भी होता है। तो एकेडमिक अच्छा ना होने के बाद भी आप एमबीए में अच्छा स्कोर कर सकते हैं।
आप हमें ये बताइए कि बच्चों को शिक्षा चुनने के लिए किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ये मुख्य बिंदु होता है।
जब बच्चे की शिक्षा हम चूज़ कर रहे हैं, जब ये डिसाइड कर रहे हैं कि बच्चा किस विषय में उसको शिक्षा लेनी चाहिए, तो हमें जो वर्तमान परिस्थिति है कि बच्चा कैसे सेलेक्ट करता है। जैसे अगर हम देखें आज के समय में, तो बच्चा टेंथ के बाद उसको पहली अपॉर्चुनिटी मिलती है, पहला मौका मिलता है जब वो ये डिसाइड करता है कि अब वो किस फील्ड में जाना चाहता है। तो ये डिसीजन उसका अपना होने की बजाय वो कुछ अपने फैमिली प्रेशर, जहाँ पर कुछ पेरेंट्स की चाहत होती है कि उनका बच्चा इंजीनियर बने या डॉक्टर बने या टीचर बने। सिमिलरली दूसरा फिर उसका फ्रेंड्स ग्रुप का प्रेशर कि बाकी दोस्त क्या कर रहे हैं, फिर उसके स्कूल के टीचर्स का प्रेशर, और फिर एक वर्तमान में जो समय चला आ रहा है उसके हिसाब से कि मुझे आईआईटी जाना है, क्योंकि अगर बच्चा पढ़ने में अच्छा है तो पेरेंट्स का सबसे पहला फोकस होता है या तो वो इंजीनियर बन जाए या फिर वो डॉक्टर बन जाए, ठीक है। तो ये करने की बजाय पहले बच्चे की प्रतिभा देखी जाए कि वो किस विषय में अच्छा है, किस विषय में उसका रुचि है, क्योंकि आप किसी भी विषय में अच्छी डिग्री लेने के बाद भी सक्सेसफुल होने की गारंटी नहीं है जब तक आपका खुद उस विषय में इंटरेस्ट नहीं है। तो पहले बच्चे का इंटरेस्ट चेक किया जाए, उसकी पर्सनालिटी चेक की जाए, फिर जो कोर्स बच्चे को हम करवाना चाहते हैं उसकी रिक्वायरमेंट देखी जाए कि क्या बच्चा उसकी रिक्वायरमेंट फुलफिल करता है या नहीं करता। इसके बाद ही बच्चे को अपना सब्जेक्ट का चयन करना चाहिए।
जैसे बहुत से बच्चे आपके इंस्टीट्यूट में आते हैं और आप उनको कैसे पहचानते हैं कि ये इस तरह से कामयाब हो सकता है? क्या इसके लिए कोई विशेष आप उनका एग्जाम लेते हैं, किस तरह से?
हाँ, हमारे इंस्टीट्यूट में एक बच्चों का एक पर्सनालिटी टेस्ट किया जाता है।
उस टेस्ट में करीब 25 पेज की एक रिपोर्ट आती है जिसमें उसकी पर्सनालिटी के डिफरेंट एस्पेक्ट्स के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन मिलती है कि उसका आ, कला के प्रति, आर्ट के लिए उसका कितना रुझान है, उसका मैथ्स कैसा है, उसकी थिंकिंग का कैपेसिटी कैसी है, उसकी क्रिएटिविटी कितनी है। तो ये सारी चीज़ों पर उसकी एक स्टडी की जाती है और उस स्टडी के बाद एक उसका रिपोर्ट बनाई जाती है कि बच्चा किस किस फील्ड में कितना अच्छा है। फिर हम उसको कंपेयर करते हैं करीब 5000 सक्सेसफुल लोगों में से वर्ल्ड वाइड कि जो लोग किसी एक पर्टिकुलर फील्ड में अच्छे हैं, जैसे कि अगर कोई जर्नलिज्म में अच्छा है तो हमने 10 अच्छे जर्नलिस्ट की पर्सनालिटी का टेस्ट किया, फिर हमने ये देखा कि उनमें पर्सनालिटी के कौन-कौन से ट्रेट्स हैं और फिर हमने देखा उसके हिसाब से हमने बच्चे को कंपैरिजन चार्ट बनाया कि अगर आपको जर्नलिज्म में अच्छा होना है तो आप में कौन-कौन से पर्सनालिटी ट्रेट्स होना चाहिए, अगर आपको इंजीनियरिंग में जाना है तो कौन से पर्सनालिटी टेस्ट होना चाहिए। हम अभी तक करीब 5 लाख बच्चों के साथ ये टेस्ट कर चुके हैं और अब जब भी कोई एक नया बच्चा का हम टेस्ट लेते हैं तो उसमें हम रेफरेंस में वो पूरे 5 लाख बच्चों का जो आउटकम है उसके बेस पर हम बताते हैं कि अब इस बच्चे को किस फील्ड में जाना चाहिए ताकि उसके सक्सेस के चांसेस मैक्सिमम रहेंगे।
बहुत से बच्चे आपके पास ऐसे भी आते होंगे जिन्होंने कोर्स तो कर लिया लेकिन बेकार टाइप घूम रहे हैं, काम नहीं मिल पा रहा, अगर मिल भी रहा है तो उस लेवल का काम नहीं मिल पा रहा है जिस लेवल के लिए उन्होंने वो पढ़ाई की थी। फिर उस, उस कंडीशन में आप कैसे उनको रास्ता दिखाते हैं?
वर्तमान समय में दो एस्पेक्ट्स हैं। एक तो जैसे बच्चे को प्लेसमेंट चाहिए तो फर्स्ट स्टेज जो होती है वो बच्चे को कॉलेज के अंदर से ही प्लेसमेंट मिलता है। अभी जितने भी हम अच्छे इंस्टीट्यूशंस की बात कर रहे हैं, चाहे वो एमबीए के लिए हों, चाहे लॉ के लिए हों, चाहे इंजीनियरिंग के लिए हों, चाहे मेडिकल के लिए हों, उन सभी में बच्चा कॉलेज से निकलने से पहले ही उसको प्लेसमेंट मिल जाता है, तो उसका करियर वहाँ से वेल सेटल्ड हो जाता है। अब दूसरी स्थिति बनती है जब बच्चे को, बच्चे ने इंस्टीट्यूशंस के सिलेक्शन के पहले सावधानी नहीं बरती और वो विदाउट एफर्ट के, बगैर मेहनत के ही डायरेक्ट किसी कॉलेज में जाके एडमिशन ले लेता है। जब वो ऐसे कॉलेज में एडमिशन ले लेता है तो बच्चे का प्लेसमेंट मुश्किल हो जाता है। तो अब इस स्थिति में बच्चे क्या कर सकते हैं, वर्तमान समय में बहुत सारे एग्जाम्स होते हैं, government as well as private. उन सारे एग्जाम में से बच्चा कोई भी एग्जाम सेलेक्ट कर ले जैसी उसकी इच्छा है, चाहे वो बैंकिंग में सेलेक्ट कर सकता है, इंश्योरेंस के सेक्टर में जा सकता है, वो, वो एसएससी का जॉब सेलेक्ट कर सकता है, वो एलआईसी का जॉब सेलेक्ट कर सकता है। वर्तमान समय में बैंक खुद भी, प्राइवेट बैंक्स भी और गवर्नमेंट बैंक्स भी बच्चे को अपने यहाँ पर भर्ती करने के बाद हायर स्टडीज़ के लिए भेजती हैं। कुछ बच्चों को पर्टिकुलर टाई अप्स के साथ सेलेक्ट किया जाता है कि जिसमें कि बच्चों को पढ़ाई का खर्चा भी बैंक देती है। सिलेक्शन करने के बाद फिर उनको आ, अपने फील्ड से रिलेटेड जो एमबीए है वो करवाया जाता है, फिर उसका खर्चा भी बैंक उठाती है और उसके बाद बैंक जॉब भी देती है बच्चों को। तो जिन बच्चों के पास जॉब नहीं है, बहुत अच्छे ऑप्शंस नहीं है, वो ऐसे ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। तो उन एग्जाम्स में बैठते हैं बच्चे, जिसके बेस पर उनको प्राइवेट जॉब्स भी मिल सकती हैं, गवर्नमेंट जॉब्स भी मिल सकती हैं। और जितने भी अभी हम वर्तमान का सिनेरियो देखते हैं, उन सभी में एग्जाम का पैटर्न ऑलमोस्ट सिमिलर है। तो बच्चा कहीं पर भी जाके सेटल हो सकता है, बट उसको थोड़ी कुछ बेसिक प्रिपरेशन की ज़रूरत होती है।
अभी मेरी और आपकी बात चल रही थी तो आपने बताया कि एमबीए करे हुए बच्चे जो फिर उनका मन हट जाता है कि हमने क्यों एमबीए कर लिया, क्योंकि नौकरी उन्हें वही सात आठ दस हज़ार रुपए तक की मिलती है और एमबीए करने से पहले उन्होंने सोचा होता है कि मैं पचास हज़ार की चालीस हज़ार की जॉब करूँगा।
देखिए, इसके लिए एक मैंने आपको एग्जाम्पल पहले भी शेयर किया है और मेरा बहुत ही कॉमन एग्जाम्पल है कि अगर आपके पास एक सेलफोन रखा हुआ है और उस सेलफोन पर से आप नाम बदलकर सिर्फ एप्पल रख दीजिए, अब उस सेलफोन की कीमत एक लाख रुपए हो जाएगी।
जी। जी जी।
लेकिन अगर आप उसका नाम हटा के एप्पल की बजाय माइक्रोमैक्स या एमआई रख देंगे तो वही सेलफोन की कीमत छः से आठ हज़ार हो जाएगी।
हम्म।
तो वर्तमान जो समय है वो ब्रांड का समय है। अगर आपके पास ब्रांड नहीं है तो आपकी वैल्यू नहीं है। तो अगर आप एमबीए करने जा रहे हैं तो एमबीए एक नॉलेज बेस्ड कोर्स नहीं है। जैसे इंजीनियरिंग एक स्किल बेस्ड कोर्स है, बीकॉम एक नॉलेज बेस्ड कोर्स है, ऐसे ही एमबीए जो है वो पर्सनालिटी बेस्ड कोर्स है।
जी जी।
तो वहाँ पर डिग्री की वैल्यू नहीं है। जैसे अगर हम बात करें प्रेजेंट समय तक की बात करें तो जो इंडिया में एमबीए के जो टॉप मोस्ट इंस्टीट्यूशन है, मतलब आईआईएम, वो बच्चे को कोई डिग्री या डिप्लोमा नहीं देते, वो सिर्फ एक सर्टिफिकेट देते हैं और वो कहीं से भी अफिलेटेड नहीं होता है।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन फिर भी वहाँ के बच्चों का प्लेसमेंट्स बहुत अच्छा है, क्योंकि वहाँ पर बच्चों की पर्सनालिटी पर पूरे दो साल काम किया जाता है। जो छोटे कॉलेज हैं, मैं ये नहीं कहता कि वो पढ़ाते नहीं या मेहनत नहीं करते, लेकिन वो बच्चे के ज्ञान पर काम करते हैं, उसकी पर्सनालिटी पर काम नहीं करते।
जी।
और बच्चा भी उसके लिए तैयार नहीं होता कि उसकी पर्सनालिटी पे काम किया जाए, वो उस, उतनी मेहनत करने के लिए भी तैयार नहीं होता, इसलिए वो प्लेस नहीं है। तो वो प्लेस होने से पहले, जाने से पहले अगर वो थोड़ा देखे कि वो जिस इंस्टीट्यूशन में जा रहा है क्या वहाँ पर प्लेसमेंट हो रहा है, अगर वहाँ पर बच्चे प्लेस हो रहे हैं तो किस तरीके के बच्चे प्लेस हो रहे हैं, कॉलेज की रिक्वायरमेंट क्या है, कॉलेज में किस तरीके की कंपनियाँ आती हैं, इसके बाद ही अगर वो कॉलेज सेलेक्ट करेगा तो फिर उसको फ्यूचर में ये प्रॉब्लम झेलनी नहीं पड़ेगी।
वैसे तो आपके यहाँ से काफ़ी सारे बच्चे अच्छी कंपनियों में गए होंगे, अच्छी जगह पर उनकी पोस्टिंग हो गई होगी, अच्छा पैकेज होगा। तो अभी ज़्यादा लंबी नहीं, हम अगर दो तीन साल की बात करें तो कुछ ऐसे ब्रिलियंट स्टूडेंट आपके यहाँ से गए, वो कहाँ कहाँ पहुँचे?
सर आ, मैं ब्रिलियंट की बात तो नहीं करूँगा, हम मैं एवरेज स्टूडेंट की ही बात करूँगा।
जी।
मेरा एक स्टूडेंट है सुरेंद्र सैनी, बीबीए उसने किया है टिमिट इंस्टीट्यूशन से, टी एम I am T से।
जी। हम्म। जी जी।
उसके पहले हिंदी मीडियम से उसने टेंथ और ट्वेल्थ किया है। बहुत ही एवरेज बच्चा था, कभी उसने अपनी लाइफ में सिक्सटी परसेंट स्कोर नहीं किया।
हम्म।
फिर उसने कैट की तैयारी की, फिर उसने आईएमटी नागपुर से एमबीए किया और अभी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में ट्रेनिंग मैनेजर की पोस्ट पर काम कर रहा है। उसका पैकेज करीब पंद्रह लाख का है अगर हम सारे पर्क्स जोड़ दें तो, और बहुत ही अच्छी पोजीशन पर है। और उसमें बहुत बड़ा जो रोल है वो एमबीए का है, क्योंकि उसको जो जॉब मिली है वो कॉलेज के थ्रू मिली है। कंपनी कॉलेज में आई, वहाँ पर उसने बच्चों का इंटरव्यू लिया और वहाँ से उसका सिलेक्शन हो गया।
जी।
तो अभी वो एसबीआई में जॉब कर रहा है। ऐसे एक और स्टूडेंट है विशारद, दो साल तीन साल पहले उसने कोठीवाल से कोठीवाल इंजीनियरिंग कॉलेज से इंजीनियरिंग किया था। फिर दिल्ली में उसने एक साल जॉब भी किया जहां उसकी सैलरी अप्रॉक्सीमेट दस हज़ार रुपये थी। फिर उसने अपना जॉब छोड़ के हमारे पास तैयारी की करीब छः महीने। फिर उसने निरमा यूनिवर्सिटी अहमदाबाद से एमबीए किया और अभी डेल में जॉब कर रहा है वो, और करीब ग्यारह लाख का उसका पैकेज है और उसकी ज्वाइनिंग अभी जुलाई में है। उसका ऑफर लेटर आ चुका है, सब कुछ फॉर्मेलिटीज़ हो चुकी हैं, अब इसको जुलाई में जाके उसको ज्वाइन करना है।
अच्छा, जो हमारे दर्शक हैं उन उनमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अभी पढ़ रहे हैं, उन लोगों के लिए आप अपना क्या संदेश देना चाहेंगे?
जो भी लोग पढ़ रहे हैं वो सपने देखें। सपने देखना बहुत अच्छी बात है, क्योंकि जब तक आप सपने देखेंगे नहीं पूरा नहीं होगा। लेकिन सपने देखने से पहले आप ये भी सोचें कि वो पूरे कैसे होंगे। जैसे मेरे पास, मैं एग्जांपल बताता हूँ, तीन दिन पहले एक बच्चा आया, आ, सिंपल बीएससी का बच्चा था और बैंक की तैयारी वो ऑलरेडी कर रहा था। अब वो मेरे पास आया और बोलता है कि सर मुझे एमबीए करना है। तो मैंने बोला अच्छा ठीक है, तो आपको कौन से कॉलेज से एमबीए करना है? तो बोला सर कॉलेज तो मैंने अभी प्लान नहीं किया, अभी तो पहले मैं एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करूंगा फिर मैं कॉलेज देखूंगा।
जी।
मैंने कहा ठीक है। तो फिर मैंने कहा आपका टारगेट क्या है, आपको कितनी सैलरी आप चाहते हैं? तो बच्चा बोलता है कि सर मुझे कम से कम पाँच लाख रुपए महीने की सैलरी तो मिले।
अच्छा।
सवाल ये नहीं है कि पाँच लाख की सैलरी नहीं मिल सकती, बट आज जब आपको ये भी नहीं पता कि आपको किस कॉलेज से एमबीए करना है, आज आपने मार्केट की स्टडी नहीं की है, आपको ये नहीं पता कि कैट के एग्जाम में क्या आता है, आपकी कोई प्रिपरेशन नहीं है, आपको ये नहीं पता कि कैट का एग्जाम नवंबर में होने वाला है, आपके पास सात महीने बचे हैं, आप अगले साल मई का टारगेट लेकर आ रहे हैं, तो आपके पास कुछ भी जानकारी नहीं है, आपने बस सपना देख लिया और आप चाहते हैं कि वो पूरा हो जाए।
जी। हम्म। हम्म।
तो सपने देखना बहुत अच्छी बात है, लेकिन सपने को पूरा करने के लिए आपको मेहनत भी करनी पड़ेगी, और जब तक आप वो मेहनत नहीं करेंगे, वो इनपुट नहीं लगाएंगे, तब तक आउटपुट नहीं मिल सकता।
और कोई खास चीज़ जो आप हमारे दर्शकों को बताना चाहें?
हाँ, मैंने अपने सेंटर पे देखा है बहुत सारे बच्चे ऐसे आते हैं जिनका एकेडमिक्स अच्छा नहीं होता है, उनकी इंग्लिश भी अच्छी नहीं होती है, और जब साल ख़त्म होता है तो ऐसे बच्चे कई बार दूसरे बच्चों से जो इंग्लिश मीडियम के हैं और जो इंजीनियरिंग के बैकग्राउंड के उनसे ज़्यादा अच्छा स्कोर करके निकलते हैं। और ये इस पर डिपेंड करता है कि वो अपना माइंडसेट क्या रखते हैं, अपना टारगेट क्या रखते हैं और उसको अचीव करने के लिए वो कितनी अपनी मेहनत लगाते हैं। तो मेहनत ही सक्सेस की की है।
हम्म।
मेहनत करें और मेहनत के साथ एक डायरेक्शन होना बहुत ज़रूरी है। तो अगर आप सही डायरेक्शन में मेहनत करेंगे तो आपको रिजल्ट ज़रूर मिलेगा।
तो देखा आपने, मिस्टर राजकुमार गुप्ता जी ने बताया कि कोई भी काम मुश्किल नहीं है, सपने देखना अच्छी बात है, लेकिन उन सपनों को साकार करने के लिए आपको कड़ी मेहनत की ज़रूरत है, क्योंकि बच्चे ही देश का भविष्य हैं और वो भविष्य यदि सपने नहीं देखेगा तो देश तरक्की नहीं कर पाएगा। अजय प्रताप सिंह, ABPS NEWS, मुरादाबाद।